Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आप सभी को स्टॉक फ्लावर के बारे में, इसकी केयर कैसे करनी है उसके बारे में आपको बताऊंगी। ये बहुत ही हार्डी प्लांट है। इसके दू, इसको दूसरे नेम्स भी हैं जिन्हें परफ्यूम प्लांट या गिली फ्लावर के नाम से भी जाना जाता है। And thank you so much, आप सभी ने मेरे वीडियोस को, मेरे प्लांट केयर के वीडियोस को इतना प्यार दिया, उनको इतना सपोर्ट किया। आप मेरे चैनल को ग्रो करने में इतना सपोर्ट कर रहे हो, thank you so much. Stock flowering plant ये विंटर, हमारे यहाँ जो विंटर्स में काफ़ी अच्छा फ्रेगरेंट फ्लाव, flowering plant है। इसकी खुशबू काफ़ी अच्छी होती है। आ, इसकी फ्रेगरेंस के कारण ही इसे परफ्यूम प्लांट भी कहते हैं। इसकी जो सेंट होती है वो स्वीट और स्पाइसी तो दोनों का कॉम्बिनेशन सा होता है, उनको डिस्क्राइब करती हुई होती है इसकी परफ्यूम। तो बहुत ही हार्डी प्लांट है, स्टडी प्लांट है। अगर आप इसे अपने घर में लगाते हैं तो विंटर्स में काफ़ी अच्छा ब्लूम करते हैं ये flowering प्लांट्स। इनका जो ब्लूम टाइमिंग होता है वो स्प्रिंग से अर्ली स्प्रिंग टू समर के बीच में होता है। समर्स में इनके जो ब्लूम्स है वो स्टॉप हो जाते हैं क्योंकि ज़्यादा गर्मी को टॉलरेट नहीं कर पाते हैं। इनको एक प्रॉपर टेम्परेचर चाहिए होता है इनके फ्लावर्स को ब्लूम करने के लिए। इनको जो टेम्परेचर की ज़रूरत होती है वो सिक्सटी डिग्री फ़ारेनहाइट्स और इससे लोअर टेम्परेचर में ये ब्लूम करते हैं। बहुत ही सुंदर ब्लूमिंग्स आती है इनकी, काफ़ी ज़्यादा फ्रेगरेंस होती है इनकी। इनकी जो वैरायटीज़ है, इनके कलर की वैरायटीज़ आप देख सकते हैं। ऑरेंज है, पर्पल है, वाइट भी काफ़ी सुंदर स्टॉक लगता है अगर आप अपने घर में इन्हें सजाते हैं। इनके कलर काफ़ी सुंदर होते हैं, पिंक, वाइट, लेवेंडर में भी काफ़ी अच्छा लगता है। रोज़ टाइप इनके फ्लावर्स जो खिलते हैं, रेड, पर्पल एंड ब्लू में भी काफ़ी सुंदर इनकी वैरायटीज़ आती हैं। इनकी कुछ ड्राफ्ट वैरायटीज़ होती है जिनकी height eight to twelve inches tall होती है और कुछ थोड़ी वैरायटीज़ लार्जर वैरायटीज़ आती है जो दो से तीन फीट तक लंबी हो सकती हैं। इसकी फ्रेगरेंस के कारण इसे गिफ्ट में काफ़ी जो अपन बुकेज तैयार करते हैं किसी को प्रेजेंट देने के लिए विंटर्स में, उसमें काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है। अपने इंडिया में इतना ज़्यादा पॉपुलर नहीं है, पर जो फॉरेन कंट्रीज़ हैं वहाँ पे stock plant को एज ए indoor भी, मतलब इनकी कटिंग लगा, इनको कट करके, इनकी स्टेम को कट करके इनकी स्टेम को वाटर वॉश में फिल कर लगाया जाता है। काफ़ी अच्छा इन्वायरमेंट रहता है। indoor bouquet बुकेट अगर आपको प्रिपेयर्ड करना हो तो ये काफ़ी अच्छा flowering plant है। काफ़ी दिनों तक पानी के वास में काफ़ी अच्छे दिनों तक चल जाता है। थोड़ा सा आप लिक्विड फर्टिलाइज़र डाल दें तो इसके ब्लूम्स जो हैं वो खिले रहते हैं। बस इनकी लोअर लीव्स जो होती है उन्हें आप कट कर दें जो वास में दिखाई नहीं दे रही है, और उसके बाद इनके पूरा स्टेम कट करके इनके फ्लावर्स को आप पानी में लगाएँ, काफ़ी अच्छा आपका इन्वायरमेंट रहता है। उस पानी को आप एवरी डे चेंज कर दें और तो फ्रेशनेस काफ़ी दिनों तक फ्लावर्स की बनी रहती है। या आप ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र भी दे सकते हैं इनको लिक्विड, तो वो भी काफ़ी दिनों तक इनको हेल्प देगा इनको खिले रहने में, और आपके indoor आपको काफ़ी सुंदर लगेगा इसको सजाने में।
मैं इसे वास में लगाने के लिए इसलिए कह रही हूँ क्योंकि इनमें जो पैट्स या डिजीज़ है वो बिल्कुल भी मतलब काफ़ी हद तक इनमें अटैक नहीं करती है। इनमें अभी तक कोई भी ऐसा इशू जो देखा नहीं गया है, इसलिए इन्हें indoor काफ़ी अच्छे से लगा सकते हैं। जहाँ पर बिल्कुल ठंड रहती है, जहाँ कोल्ड कोल्डर क्लाइमेट एरिया रहता है, वहाँ तो ये एनुअली पूरे साल ही ब्लूम करते हैं, पर अपने यहाँ थोड़ा गर्म इन्वायरमेंट रहता है तो यहाँ सिर्फ पेरिनियल कंडीशंस ही सपोर्ट करती है इनको, तो ये सिर्फ अपने सर्दियों में ही लगा सकते हैं अपन इन्हें। stock plant की अगर आप सॉइल में इन्हें प्लांट कर रहे हैं तो इन्हें फुल सनलाइट की ज़रूरत होती है, आप इनको फुल सनलाइट में लगाइए। पार्शियल शेड में भी ये चल जाते हैं, पर फुल सनलाइट में काफ़ी अच्छे ब्लूम्स आते हैं इनके अंदर। आप जब भी इनकी मिट्टी तैयार कर रहे हो तो काफ़ी रिच होनी चाहिए, थोड़ी लूज़ मिट्टी होनी चाहिए। मिट्टी लूज़ इसलिए कह रही हूँ, थोड़ी पो, पोरस होनी चाहिए, ड्रेन आउट हो जाना चाहिए, प्रॉपर ड्रेन आउट हो, हो जाना चाहिए, क्योंकि अगर ड्रेन आउट नहीं होगा तो रूट रॉट होने लग जाएगा। इस हमारे हमें इसकी सॉइल को मॉइस्ट रखना है, पर प्रॉपर ड्रेन आउट वाली सॉइल हमें इसके लिए प्रिपेयर्ड करनी है। आप मल्चिंग भी कर सकते हैं इसकी रूट्स को प्रोटेक्ट करने में विंटर से। और फ्लावर्स को जब भी आप लेकर आएँ तो एक बार ज़रूर फीड करें इनको, फीड मीन्स इनको फर्टिलाइज़ ज़रूर करें जब भी आप लगा रहे हैं। उसके बाद महीने में एक बार आपको ज़रूर इनको फर्टिलाइज़ करना है, और जनरल पर्पस फर्टिलाइज़र जो आता है आप इनको दीजिए ताकि इसमें अच्छे से फ्लावरिंग होती रहे हमेशा। नर्सरी से लेके आने के बाद अगर ये प्रॉपर एक बार स्टेबल हो गया है तो काफ़ी हार्डी प्लांट हो जाता है, काफ़ी लिटिल केयर, आपको ज़्यादा इसकी केयर करने की ज़रूरत नहीं होती है। बस पानी जब भी डालें आप पहले सॉइल को चेक कर लें कि वो मॉइस्ड है, अगर मॉइस्ड है तो आप उसमें पानी ना डालें, ऊपर से ड्रेन आउट हो चुकी है तो ही आप उसे पानी डालें। प्लस टाइम टू टाइम इसके डेड हेड डेड हेड करते रहे आप, इसके फ्लावर जो मुरझा गए हैं उन्हें कट करते रहें ताकि नए ब्रांचेस निकलती रहे और नए फ्लावर ग्रोथ होती रहे। इन्हीं बातों का हमें इसमें ध्यान रखना है। जैसे कि मैंने बताया था इस पर कोई भी पेट से डिजीज़ अटैक होते नहीं है, कोई मेजर इश्यूज इस प्लांट्स के साथ है नहीं। इस प्लांट की काफ़ी सारी वैरायटीज़ आती है, जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में वीडियोस में बताया था, स्टार लाइट सेंसेशन स्टॉक्स भी आते हैं जो स्टार लाइट टाइप के होते हैं, वाइट गॉडेस स्टॉक होता है। इसके अलावा एक लेगेसी स्टॉक और होता है, एक Cinderella स्टॉक भी काफ़ी पॉपुलर वैरायटी है इसकी, वो भी काफ़ी सुंदर ब्लूमिंग करता है इसकी। इस प्लांट को अगर आपको प्रोपोगेट करना हो तो आप इसकी सीड्स ला के, सीड परचेज करके आप उन्हें ग्रो कर सकते हैं, उन या सीडलिंग्स लेके आ सकते हैं, उनके थ्रू इनको लगाया जा सकता है। जैसा कि मैंने पहले ही बताया था कि आप इसे प्लांट को, इसके फ्लावर्स को indoor bouquet अगर आपको प्रिपेयर्ड करना हो तो काफ़ी अच्छा एक अरेंजमेंट हो सकता है कि indoor अरेंजमेंट फ्लावर्स के लिए, क्योंकि इन फ्लावर्स की का, काफ़ी हार्डी होते हैं। अगर आप इन्हें मेन स्टेम से कट कर देते हैं तो काफ़ी दिनों तक इनका शेप और कलर है जो मतलब काफ़ी दिनों तक मेंटेन रहता है। इनको रूट सिस्टम से डिवाइड करने के बाद भी काफ़ी दिनों तक अगर पानी में अपन रखें तो काफ़ी अच्छे ये चल जाते हैं। तो अगर आपको इस तरह से indoor bouquet अगर प्रिपेयर्ड करना हो तो आपको सिंपली इनके जो स्टेम है, फ्लावर स्टेम, उनको आप कट कर लीजिए और एक वास में आप पानी डाल के उनको काफ़ी दिनों तक चला सकते हैं। बस आपको पानी को जो एवरीडे चेंज करना है, प्लस इन्हें थोड़ा सा फ्रेश रखने के लिए फ्रेशनेस इनमें फ्लावर्स में बनी रहे, आप इनको ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र प्रिपेयर्ड करके दे सकती हैं। तो काफ़ी दिनों तक ये आपके indoor मतलब काफ़ी फ्रेगरेंस बनी रहेगी आपके रूम के लिए। काफ़ी अच्छा अरेंजमेंट आप इस तरह से कर सकते हैं विंटर में। बस इस, इसकी स्टेम कट करके आप उसके नीचे की लीव्स जो आवाज़ के शेप के हिसाब से जो दिखाई नहीं देंगी उन्हें हटा दीजिए, क्योंकि अगर वो नीचे की आप इसकी लीव्स नहीं कट करेंगे तो वो एनर्जी लेती रहेगी और फ्लावर जल्दी मुरझा जाएँगे। तो जितना आपके वास का शेप है उतनी लंबी आप इसमें से स्टेम कट कर लीजिए और नीचे की लीव्स को रिमूव कर दीजिए जो नहीं दिखाई देंगी, और फ्लावर्स को आप अपने वाटर वास में लगा लीजिए, काफ़ी अच्छा लगता है। तो फ्रेंड्स यही थी stock flowering plant की केयर और, और कंडीशंस, ग्रोइंग कंडीशंस। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और please subscribe to my channel.